NEET Chemistry के अंदर क्लास इलेवेंथ का कितना वेटेज रहता है, क्लास ट्वेल्थ का कितना वेटेज होता है, कौन सी बुक्स अच्छी होती हैं, फिजिकल केमिस्ट्री किस तरह से पढ़नी है, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री किस तरह से पढ़नी है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री किस तरह से पढ़नी है, पेपर का लेवल कैसा होता है, इजी कितना आता है, हार्ड कितना आता है, मॉडरेट कितना आता है, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आपके माइंड में होंगे। इन सारे क्वेश्चंस को मैं सॉल्व करने वाला हूं आज की वीडियो के अंदर। एंड यस, ये NEET 2025 के लिए केमिस्ट्री की Best Strategy रहने वाली है। और इस वीडियो में मैं सिर्फ प्रॉब्लम्स की बात नहीं करूंगा, सॉल्यूशन की बात भी करने वाला हूं। एंड बहुत सारे बच्चे, कुछ बच्चे जानते होंगे मुझे दैट कि मैं सिर्फ स्ट्रेटजी बनाने में बिलीव नहीं रखता हूं, मैं बिलीव करता हूं कि साथ मिलके उस एक्शन प्लान को फॉलो किया जाए। एंड यस, हम लोग साथ मिलके फोड़ेंगे। अच्छा, एक चीज आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि सिर्फ नीट के लिए हम लोगों ने एक बढ़िया सा चैनल बना रखा है, जो कि हमारा सेकंड चैनल है DHAIRAV ACADEMY। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए सो दैट कि आपकी बहुत ज्यादा हेल्प हो जाए। तो चलिए बेटा जी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्लास वाइज डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर सकते हैं। देखो यार, पॉसिबल है ये वीडियो क्लास इलेवंथ के स्टूडेंट देख रहे होंगे, पॉसिबल है क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट देख रहे होंगे, या फिर जिन्होंने क्लास ट्वेल्थ कर ली है ड्रॉप पर देख रहे होंगे। प्लीज आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताना आप किस क्लास में हो। देखिए क्लास इलेवंथ की अगर मैं वेटेज देखो, वैसे तो क्लास इलेवंथ और क्लास ट्वेल्थ लगभग लगभग बराबर बराबर ही होती है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट ही होता है। बट अगर हम बिल्कुल डिटेल में जाएं तो क्लास इलेवंथ अप्रोक्स 45% होती है और क्लास ट्वेल्थ अप्रोक्स आपकी 55% होती है। अब क्लास इलेवंथ की वेटेज आपको थोड़ी सी कम दिखाई दे रही होगी, बट स्टिल मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि क्लास इलेवंथ आपको ज्यादा पढ़नी है। रीजन बिहाइंड दिस, देखो मैं मान के चल रहा हूँ कि इस वीडियो को ज्यादा क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चे देख रहे होंगे। अब क्लास ट्वेल्थ में आप बोर्ड्स के लिए भी प्रिपेयर करते हो तो आपका बोर्ड्स के साथ साथ मतलब आप थोड़ा सीरियस हो जाते हो। क्लास इलेवंथ में उतने आप लोग सीरियस नहीं रहते हो, और अगर थोड़े बहुत सीरियस भी थे तो वो डाटा भूलने लग जाते हो, है ना। अब दो तीन एग्जाम अगर आपको एक ही चीज के देने हैं ना, तो उसको आप ज्यादा सीरियस होकर पढ़ोगे। तो क्लास ट्वेल्थ तो डिफॉल्ट है, आप लोग सीरियस होकर पढ़ ही लोगे, बट क्लास इलेवंथ उतना सीरियसली नहीं पढ़ोगे। और क्लास इलेवंथ के बहुत सारे टॉपिक ऐसे होते हैं जो क्लास ट्वेल्थ में आपकी हेल्प करते हैं, तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपने दोनों को इक्वल प्रेफरेंस देनी है और पॉसिबल हो तो क्लास इलेवंथ को थोड़ी सी ज्यादा प्रेफरेंस देना। ये तो आप अपने आप दे लोगे मेरे कहने के बिना भी। अगली बात करते हैं पेपर के लेवल का। देखो बेटा, इस साल बहुत सारे बच्चों को 720 मार्क्स आए और पिछले कुछ सालों से हम लोग ट्रेंड देख रहे हैं कि 720 मार्क्स आ रहे हैं। इट मीन्स ये पॉसिबल है। देखिए नीट का पेपर हार्ड नहीं होता। अगर मैं बात करता हूँ तो बायो सबसे ईजी रहती है, देन केमिस्ट्री होती है, एंड देन हमारी होती है फिजिक्स, है ना। केमिस्ट्री में बहुत सारे बच्चे 180 बाय 180 लेके आ रहे होते हैं, तो वो पॉसिबल है। तो अगर हम बात करें, हमारा 80% पोर्शन जो रहता है बहुत ईजी रहता है, 10% आप लोग कह सकते हो मॉडरेट रहता है, और मॉडरेट प्लस आप लोग कह सकते हो 10% रहता है। मतलब डिफिकल्ट कुछ नहीं होता है, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं होता है। अगर आप बढ़िया से एनसीईआरटी, बढ़िया से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की प्रैक्टिस करके गए हो तो पॉसिबल ही नहीं है कि आपका एक भी नंबर कट जाए, और बच्चों के कटते भी नहीं है। अब आगे हम लोग पोर्शन वाइज बात करते हैं कि आपने किस पोर्शन को किस तरह से पढ़ना है। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं बेटा फिजिकल केमिस्ट्री की। Physical chemistry is just like physics, है ना। न्यूमेरिकल्स उसमें भी होते हैं, न्यूमेरिकल्स इसमें भी होते हैं, बट उसके न्यूमेरिकल्स में आपको कई सारे फॉर्मूलाज का ध्यान रखना पड़ता है। बट केमिस्ट्री में न्यूमेरिकल इतने इजी होते हैं, एक न्यूमेरिकल से ही फॉर्मूला बन जाता है।
ठीक है, तो याद रखिए फिजिक्स जैसी है इवन इजियर है। और केमिस्ट्री के अगर सभी पोर्शंस की बात करें तो सबसे इजी हमारी फिजिकल केमिस्ट्री है। और मैं आप सभी बच्चों को इवन चाहे कोई बोर्ड्स के लिए प्रिपेयर करो उनको भी रिकमेंड करता हूँ कि पहले फिजिकल पढ़ना, ठीक है। ये आप इतनी जल्दी भूलते नहीं हो, फॉर्मूला बेस्ड बातें होती हैं, एक्सेप्शंस आपको देखने को नहीं मिलते, बहुत ज्यादा डाटा आपको रिटेन नहीं करना है। यस, कुछ फॉर्मूलाज का ध्यान रखना होता है और कुछ हो सकते हैं उन पे आपको फोकस करना होता है। तो सबसे पहले आप फिजिकल पढ़ोगे, चाहे क्लास इलेवंथ की पढ़ रहे हो चाहे आप क्लास ट्वेल्थ की पढ़ रहे हो। इवन आपकी जो बुक्स है, एनसीईआरटी की बुक को भी इस तरह से डिजाइन किया गया है कि स्टार्टिंग में आप लोगों को फिजिकल ही दिखाई देती है। उसके बाद आपको एनसीईआरटी रीडिंग लगानी है बेटा, क्योंकि बीच बीच में आपको कुछ एग्जाम्पल देखने को मिलेंगे जिनसे रिलेटेड डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाते हैं। आपको फॉर्मूला शीट खुद से बनानी है, हर एक चैप्टर से आपकी फॉर्मूला शीट बनी होनी चाहिए। मैं भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दूंगा। इवन बहुत सारी चीजें मैंने आप लोगों के लिए प्लान की है, एक एक चीज मैं आपको बताऊंगा। एंड दूसरा है क्वेश्चन। देखो यार, एनसीईआरटी के क्वेश्चंस पॉसिबल हो कर लेना, ना पॉसिबल हो तो रहने देना, क्योंकि एनसीईआरटी के क्वेश्चन में आप देखते हो कि कैलकुलेशन बहुत बड़ी होती है, ठीक है। तो उस कैलकुलेशन को जब आप सोल्व करने जाओ तो आप कैलकुलेटर की हेल्प ले सकते हो, क्योंकि इतनी मुश्किल कैलकुलेशन नहीं आती है, है ना। अगली बात पे चलते हैं, पीवाईक्यू मस्ट है। पीवाईक्यू मस्ट क्यों है? सो that कि पेपर का लेवल पता चले और सो that कि आपको ये पता चले कि एग्जामिनर किन टॉपिक्स को इंपॉर्टेंट मान रहा है। और आप देखोगे कि हर साल कुछ सिलेक्टेड टॉपिक से ही क्वेश्चन बन जाते हैं, और वो टॉपिक भी मैं आपको एक एक करके बताने वाला हूं, और जिस टॉपिक से लगभग हर साल क्वेश्चन पूछा गया उनको बहुत डिटेल में मैं करवाऊंगा भी, ठीक है। आगे मूव करते हैं, फॉर्मूला शीट आप लोग बनाओगे। टाइम मैनेजमेंट, देखो बेटा फिजिकल केमिस्ट्री में आप न्यूमेरिकल करोगे तो पॉसिबल है कि वो आपका एक्स्ट्रा टाइम खा सकती है। मैं आपको बोल रहा हूं कि आपको टाइम मैनेजमेंट पे ध्यान देना रहेगा, है ना। अगर आपको कोई क्वेश्चन टाइम कंज्यूमिंग लग रहा है उसको छोड़ दो, पहले पूरा पेपर सोल्व करके आओ, और फिर लगता है कि यार टाइम बच गया, फिर उसको करो। और एक हर एक पोर्शन में, चाहे फिजिकल की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप इनऑर्गेनिक की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप ऑर्गेनिक की तैयारी कर रहे हो, एक मिस्टेक बुक जरूर लगाओ कि जब आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे होंगे, जो क्वेश्चंस आपके गलत होते जाते हैं उनको अलग से लिखते जाओ, है ना, और उनकी एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करो कि यार ये क्वेश्चन मुझसे गलत होने नहीं चाहिए। आगे मूव करते हैं बेटा, नेक्स्ट है हमारे पास inorganic chemistry. Inorganic chemistry is just like biology, biology की तरह होती है यार, जैसे उसमें बहुत सारी बातें याद रखनी रहती हैं, इसमें भी आपको बहुत सारी बातें याद रखनी होती हैं और वो चीजें होती हैं। हाँ, बहुत दुनिया ये बोलती है कि सिर्फ रट्टा है, सिर्फ रट्टा नहीं है भाई, बहुत सारे कंसेप्ट भी। लाइक मैं एक बात करता हूँ कि बोल दिया जाता है कि पैरामैग्नेटिक है। अब पैरामैग्नेटिक का रीजन है कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, डायमैग्नेटिक है क्योंकि उसके पास पेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, एक सब्सटेंस कलर्ड है, है ना। अब कलर्ड क्यों होता है? किसी के पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, डीडी ट्रांजिशन है। हाँ, यहाँ पे एक आधा एक्सेप्शन आ जाता है कि लाइक KMnO4 है, उसके पास तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, बट स्टिल वो कलर है, वहां पर क्या हो जाती है, charge transfer from ligand to metal. इस तरह के एक्सेप्शंस जो आपको देखने को मिलते हैं उनको अलग से लिखो। और बेटा अगेन हर एक के लिए आपकी एनसीईआरटी मस्ट है, आपको एनसीईआरटी ब्लाइंडली फॉलो करनी है। ये होने लगेगा। देखो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री आप कितना भी अच्छे से पढ़ लो बेटा, ये आपको एग्जाम डे तक भी थोड़ा डराती है, अरे यार मैं वो बात भूल रहा हूँ, अरे यार मैं वो बात भूल रहा हूँ, है ना। आठ दस बार जब आप पढ़ चुके होंगे एनसीईआरटी तो आप लोग बोर भी हो चुके होंगे।
बट आप ये देखो कि एग्जाम आपने एक ही बार देना है, है ना, तो उसके लिए जितनी ज्यादा बार पढ़ाई की जा सकती है उतना अच्छा है। मतलब एक ही बार देने की सोच के चलो ना, क्यों सोचना है कि आप दोबारा भी देंगे, गेटिंग माय पॉइंट। और बेटा आपके लिए जो मैं बोल रहा था DHAIRAV ACADEMY पे, मैं तीन चार चीजें मैंने प्लान की हैं। एक मैं आपको बता देता हूं कि मैं आपको एनसीईआरटी का निचोड़ करवाने वाला हूं हर एक चैप्टर का, और ये एनसीईआरटी का निचोड़ बहुत डिटेल होगा और इसमें हम लगभग हर एक टॉपिक से क्वेश्चन करेंगे कि हाँ यार यहाँ से इस लाइन से अगर क्वेश्चन की फ्रेमिंग होगी तो किस तरह से होगी और प्रीवियस ईयर में किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे गए हैं, है ना। उससे पहले हम लोग इस बारे में बात करेंगे कि एनसीईआरटी आप लोगों ने पढ़नी किस तरह से है। अब लाइक बहुत सारे टीचर आपकी हेल्प कर रहे होंगे, बट क्या है कि कुछ एनसीईआरटी में इतना डिटेल में घुस गए हैं कि 40-40 घंटे में वो एक ही चैप्टर की एनसीईआरटी करवा रहे हैं। मतलब ऑब्वियसली वो बहुत ज्यादा है, इतना नहीं होना चाहिए। मतलब इससे अच्छा तो बहुत बढ़िया रहेगा बच्चा डिटेल लेक्चर देख ले, ठीक है ना। एनसीईआरटी आपकी 4-5 घंटे का अगर हो और उसमें सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट कवर हो जाए और सो दैट कि बच्चा खुद भी हाईलाइट कर सके और खुद से भी थोड़ा पढ़े, वो बढ़िया रहता है। तो बेटा एनसीईआरटी का निचोड़ सीरीज आएगी, DHAIRAV ACADEMY पे आएगी, और उसके बाद हमारे बिल्कुल क्रिस्प वन शॉट आएंगे जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले, और पीवाईक्यू सीरीज आने वाली है DHAIRAV ACADEMY पे। अगली बात है कंसेप्ट पर ध्यान देना है, और पीवाईक्यू मैंने आपको बोल ही दिया है, पीवाईक्यू से आपको पता चलेगा कि हाँ एनसीईआरटी के किन किन टॉपिक्स पे आपको एक्स्ट्रा फोकस करना है, किन किन चैप्टर से बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब आ जाते हैं last but not the least, जिससे बच्चे सबसे ज्यादा डरते हैं, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, है ना। देखो यार डरने की जरूरत है नहीं, और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री यस सबसे ज्यादा स्कोरिंग है केमिस्ट्री में, है ना, मतलब तीनों पोर्शन में सबसे ज्यादा स्कोरिंग रहती है और बच्चों को मुश्किल लगती है। रीजन बिहाइंड दिस की ये बहुत प्रैक्टिस मांगती है। और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री देखिए फिजिकल केमिस्ट्री का क्या रहता है कि चैप्टर्स इंटरलिंक नहीं होते, लाइक सॉल्यूशन का इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से कोई लिंक नहीं है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का केमिकल काइनेटिक्स से कोई लिंक नहीं है, या फिर some basic concepts of chemistry का स्ट्रक्चर ऑफ एटम से कोई लिंक नहीं है, और स्ट्रक्चर ऑफ एटम का थर्मोडायनेमिक्स से कोई लिंक नहीं है। तो फिजिकल केमिस्ट्री के चैप्टर होते हैं ऐसे, बट ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के मोस्टली चैप्टर आप देखोगे कि इंटर रिलेटेड होते हैं। और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री एक ऐसा पोर्शन रह जाता है कि अगर आपका बेसिक क्लियर नहीं है, अगर आपको जीओसी नहीं आता, अगर आपको आइसोमेरिज्म नहीं आता, अगर आपको नोमेनक्लेचर नहीं आता, तो बात नहीं बनेगी। तो मैं सबको यही रिकमेंड करता हूं कि बेटा जब भी आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री करने जाते हो तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना चाहिए, आपको बहुत ही ज्यादा डिटेल के अंदर बेटा जी बेसिक करना चाहिए, है ना। भले उसमें 10 घंटे लगे, 15 घंटे लगे, 20 घंटे लगे, उस पर लगाओ, एक अच्छा टाइम इन्वेस्ट करो और फिर चैप्टर वाइज पढ़ना स्टार्ट कर दो। और साथ के साथ शॉर्ट नोट्स बनाते चलो जिस भी टीचर से आप पढ़ रहे हो, आप बहुत सारे रिएक्शंस देखोगे, है ना, जितनी भी नेम रिएक्शन आए लिखते चलो कि हाँ यार नेम, ये नेम रिएक्शन आ गई। बहुत सारे रिएजेंट आएंगे, आपको उन रिएजेंट से पता होना चाहिए कि यार अगर C L two with F E C L three है तो ये इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन करने वाला है, है ना। आप रिएक्शन है क्या, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की जो रिएक्शन है वो रिएजेंट का ही तो खेल है कि हाँ यार अगर ये रिएक्टेंट है और ये रिएजेंट है तो ये प्रोडक्ट बनेगा।
है ना, और उसकी आप लोगों ने मल्टीपल रिवीजन करनी है। एंड अगेन वही बात, शॉर्ट नोट्स आप लोगों ने बनाने हैं साथ के साथ, और एक्स्ट्रा एनसीईआरटी को पढ़ोगे, एनसीईआरटी मैं ही तुम्हें बहुत अच्छे से पढ़ा दूंगा, और प्लस पीवाईक्यू। और पीवाईक्यू कितने करो यार, ट्वेंटी इयर्स के, थर्टी इयर्स के पीवाईक्यू करो। और पीवाईक्यू के लिए आप एक बहुत ही बढ़िया बुक ले सकते हो जो कि ओसवाल पब्लिकेशन की तरफ से है, है ना। NTA thirty seven years NEET UG chapter wise topic wise. बहुत बढ़िया बात है कि हर एक चैप्टर के topic wise previous year question दे रखे हैं कि हाँ यार इस टॉपिक से ये क्वेश्चन पूछा गया है, इस टॉपिक से ये क्वेश्चन पूछा गया है। और जो मई 2024 के NEET Chemistry के क्वेश्चन थे वो सारे के सारे इस बुक के अंदर है। और ये बुक हंड्रेड परसेंट अपडेटेड है, हाई सक्सेस रेट है, वैल्यूएबल एग्जाम्स इनसाइट है, लाइक रिवीजन नोट्स आप लोगों को दे रखे हैं, शॉर्ट नोट्स दे रखे हैं, और आपको पिछले दस सालों का पूरा डाटा गिवन है कि हाँ यार इस चैप्टर से इतने क्वेश्चन बने, इस चैप्टर से इतने क्वेश्चन बने, सो that कि आप माइंड में भी लगा सकते हो कि हाँ यार इन चैप्टर को ज्यादा प्रेफरेंस देनी है। देखो पढ़ना आपने सब कुछ है, छोड़ना आपने कुछ भी नहीं है, है ना। बट ये रहता है ना कि किसको ज्यादा ध्यान देना है, जिसको एनटीए ज्यादा फोकस कर रहा है, जहां से एनटीए ज्यादा क्वेश्चन पूछ रहा है, हम भी उस पर एक्स्ट्रा फोकस करेंगे, है ना। और जिसको उन्होंने बेगाना कर दिया हम भी उसको थोड़ा बेगाना कर देंगे, पढ़ेंगे बट उतने ध्यान से नहीं। क्लियर है? तो ये आप लोगों को इस बुक का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक अच्छी बुक है और मैं आपको इसमें से ही प्रैक्टिस करवाने वाला हूँ। आगे आ जाते हैं बेटा इन दी एंड कुछ प्रो टिप्स। तो बेटा जब भी पढ़ोगे आप अपना बेसिक अच्छा करते चलोगे। बेसिक में क्या, लाइक फिजिकल के लिए आपको मोल कॉन्सेप्ट पढ़ना चाहिए, इनऑर्गेनिक के लिए पीरियोडिक टेबल, उसके ट्रेंड्स और केमिकल बॉन्डिंग का आप एक भी टॉपिक नहीं छोड़ सकते। केमिकल बॉन्डिंग एग्जाम में बहुत क्वेश्चन आते हैं उससे, एंड इसके अलावा बाकी सभी चैप्टर में भी हेल्प करता है, चाहे इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के चैप्टर हो चाहे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के चैप्टर हो। नेक्स्ट हम जीओसी की बात करते हैं, जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री या बेसिक ऑफ ऑर्गेनिक कह सकते हो आप, ये आप बहुत अच्छे से पढ़ोगे बेटा। एनसीईआरटी रीडिंग मैंने हर, चाहे फिजिकल चाहे इनऑर्गेनिक चाहे ऑर्गेनिक, एनसीईआरटी रीडिंग आपकी मस्ट है। पीवाईक्यू आप जितने ज्यादा कर सकते हो उतने अच्छे करो, मॉक टेस्ट जितने ज्यादा लगा सकते हो आप, जहां से भी पढ़ाई कर रहे हो वहां से मॉक टेस्ट ज्यादा से ज्यादा लगाओ, जितने ज्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस करोगे उतनी आप अपनी गलतियों को सुधार पाओगे, है ना। टाइम मैनेजमेंट सीखनी, पेपर आपका मुश्किल नहीं आता है बट बच्चे टाइम ही मैनेज नहीं कर पाते हैं, वो आपने अच्छे से देखना, क्लियर है। एंड एक जो सबसे जरूरी चीज है जो टॉपर और एक एवरेज स्टूडेंट को डिफरेंशिएट करेगी वो है कंसिस्टेंसी एंड मल्टीपल रिवीजन। देखो बेटा अस्सी परसेंट पेपर तो इजी आएगा, वो तो सभी कर ही लेंगे, है ना, और सिलेबस भी सभी कंप्लीट कर लेते हैं। कितने आप कंसिस्टेंट हो, कितने आप बार बार रिवीजन कर रहे हो, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। बाकी मैं तुम्हारे साथ हूँ यार, और बढ़िया से हम लोग पढ़ने वाले हैं नीट की केमिस्ट्री और बोर्ड्स। आप आई थिंक आप में से बहुत बच्चों ने पढ़ा होगा मुझसे, और अब नीट को फोड़ने वाले हैं। All the best from my side. Start करते हैं और बहुत अच्छे से पढ़ते हैं इसको।